अपने कर्मों की सज़ा भुगतता नज़र आ रहा है Virat. जी हाँ, एक बेबस बाप की तरह यहाँ पर काफ़ी हैरान परेशान नज़र आ रहा है, क्योंकि यहाँ पर उसे कुछ समझ नहीं आ रहा कि वो क्या करे। यहाँ पर पूरे घर वाले जो हैं उस पर टूट पड़े हैं और हर कोई यही कह रहा है कि Virat को सब कुछ बताना चाहिए था, लेकिन यहाँ पर Virat जो है वो अपनी क्लैरिफिकेशन देता नज़र आता है कि उसने क्यों नहीं बताई ये सारी बातें। वो कहता नज़र आता है कि दो माओं के बीच किसी ने ये नहीं सोचा कि एक बाप भी है, और ये बोलकर काफ़ी इमोशनल नज़र आता है। यहाँ पर हर कोई उसे समझाता दिख रहा है, निनाद भी उसे काफ़ी ज़्यादा समझा रहा है। दरअसल आज के एपिसोड में आप देखने वाले हैं कि Virat जो है वो कितना परेशान नज़र आ रहा है। Virat को कुछ समझ नहीं आ रहा है और Virat यहाँ पर हैरान परेशान बैठा हुआ है। इधर सई ने Virat की कंप्लेन कर दी है और सई ने प्रॉपर जो है वो ये कंप्लेन की है कि Virat चौहान ने जो है वो अपनी बीवी के साथ मिलकर उसके बेटे को जो है वो यहाँ से भगा दिया है और इस वजह से यहाँ पर जब वो पुलिस स्टेशन पहुँचता है तो उसके होश उड़ जाते हैं, क्योंकि यहाँ पर Virat के ख़िलाफ़ कंप्लेन है और इस बार जो है पुलिस बहुत ही ज़्यादा सख्त नज़र आ रही है, क्योंकि यहाँ पर Virat की ही गलती हर कोई देता नज़र आ रहा है। Virat को जब ये पता चलता है कि सई ने जो है वो कंप्लेंट कर दी है तो वो सई से बोलता है कि सई तुमने ऐसा क्यों किया। इसी के साथ साथ वो यहाँ पर काफ़ी तेज़ नाराज़ होता है उस पुलिस पर भी और कहता है कि तुमने जो है वो मेरी कंप्लेंट क्यों लिखी है। जिसके बाद वो कहता है कि सर मैं कुछ नहीं कर सकता और इन्होंने जो है वो इतनी सारी बातें कही थी और इन सारी बातों के आधार पर मुझे आपको जो है वो भेजना ही है, मैं आपको जो है वो कागज़ भेजूंगा, कार्रवाई जो है होगी। और फिर यहाँ पर Virat जो है वो सई से कहता है कि सई तुम फिर से बहुत बड़ी गलती कर रही हो। तो यहाँ पर Virat की गलती खुद की नहीं दिख रही है कि उसकी वजह से ये सारी सिचुएशन हुई है। और यहाँ पर जो है वो चौहान फैमिली में भी वो यही बात बोल रहा है कि मैं नहीं चाहता था कि किसी भी हालत में फिर से बवाल हो, मैं नहीं चाहता था कि पाखी और सई के बीच फिर से खींचातानी हो, क्योंकि ये वही जगह थी जब दोनों के बीच खींचातानी हुई थी। ये सब बातें जो है वो फैमिली में बताता है। तो सारी जो फैमिली है यानी कि चौहान फैमिली को Virat की कोई गलती नहीं नज़र आती है और वो Virat को संभालते नज़र आते हैं। लेकिन यहाँ पर सई को लगता है कि Virat ने ही जो है वो पाखी और Vinu को जो है भगा दिया है। अब ऐसे में यहाँ पर जो सई है उसने कंप्लेन कर दिया है और इधर पाखी के दिमाग में न जाने क्या-क्या चीज़ें चल रही हैं। अब सबसे बड़ा सवाल ये है कि Virat जो है क्या वक्त रहते जो है वो पाखी को पकड़ पाता है, क्योंकि यहाँ पर सई ने Virat को बिल्कुल इस केस से अलग कर दिया है। इसके बाद यहाँ पर सई से वो यही बात बोलता है कि सई तुमने बहुत बड़ी गलती की है, मुझे इस केस से अलग मत करो, क्योंकि मुझे जो है वो इसकी इन्वेस्टिगेशन करनी है, किसी भी हालत में मुझे Vinu को ढूंढ कर लाना है और अगर तुमने जो है मुझे इसमें कंप्लेन में डाल दिया है तो मेरे लिए बड़ी मुश्किल हो जाएगी और मैं कुछ नहीं कर सकता हूँ। जिसके बाद यहाँ पर जो सई है वो कहती है आप मुझे अब बेवकूफ़ नहीं बना सकते हैं और आपको कुछ नहीं करना है। अब देखना होगा कि क्या सई Virat की कंप्लेन जो है वो वापस लेती है और किस तरीके से सई और Virat को जो है वो पत्रलेखा मिलते हैं, या फिर Virat और सई मिलकर पत्रलेखा को ढूंढते हैं।
फिलहाल देखना दिलचस्प होगा, कहानी काफ़ी इंटरेस्टिंग ट्रैक पर आ चुकी है। Virat जो है वो पूरी तरीके से मजबूर हुआ है, एक मजबूर बाप की तरह बिलख रहा है। इस वीडियो में बस इतना ही। टीवी और बॉलीवुड से रिलेटेड खबरों के लिए FilmiBeat सब्सक्राइब करें और अगर वीडियो आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज को फॉलो करें।